देखिए फैंसिंग होनी चाहिए लेकिन जो हमारी ट्रेड है बाइटर ट्रेड है फैंसिंग से उसको कोई मसला नहीं बनेगा क्यों नहीं बनेगा जब हमारे आल लड़ी गेट होंगे बौर्डर के लिए जैसे अफगानिस्टन के साथ ट्रेड हो रही अब इस गवर्मेंट सिस्टम की इजाज़त होते हैं अफगानिस्तान हमारे मुस्लिम कंट्री है लेकिन इंटरनेशन लेवल पर हमेशा वहमारे गेंस गया है जैसे यह उदर तालिबान के कुमत आई है तो आप्टर वन वीक पाकिस्तान में जराब हमला हो गया बाटर फैंसी को लिए उस और मे इंग्रेसिव एक मूव लगता है री सेंटली बाबर आजम की जो पिक्चर है वायलोई सोचल मीडिया पे के ही वास परफॉर्मिंग प्रेयर ठीक है वो नमाज दा कर रहे थे अगर यहां पे कोई बंदा क्रिस्टियन है हिंदू है वो सरयाम किसी रोड़ पे नमाज हैं आप अपनी बादर कर से जो बंदा आपके साथ मिल बैट के काम नहीं करना चाहता तो आप पिर जो नहीं है वार्डर वाल इसलिए फिर इंपॉर्टेंट है आपके ख्याल से कौन सा कंट्री अफगानिस्तान इंडिया या चैना यही मतलब हैं बाडर या एरान है कौन स किसी मजब से नफरत करनी है और हमारे नेबर्स के साथ जो रिलेशन है खास दोर पे अफगानिस्तान की बात करें या इंडिया की बात करें या इवन एरान की बात करें हमारे बार्डर के ओपर क्या उनके साथ किस तरीके से तलुकात हैं देखें सबसे पहले अगर हम पाकि अगिस्तान में प्लिटिकल इंस्टेबिलिटी है यह सब चीजों की काजिज है कि जो चीजें खराब जा रही है ठीक है अगर हम इंडिया की अपने मसाई की बात करें तो हम वही एक ट्रडिशनल वे से चलते आ रहे हैं कि यह हमारा दुश्मन है हमारा एनिमी है लेकिन अगर आपने जिन्दगी में आगे बढ़ना है अपना इंटरनेशनल लेवल पर इमेज ठीक करना है तो आपको जो अपनी स्ट्रेटिजी जो डिप्लोम इसी है ठीक है वह बहुतर करनी पड़ेगी ठीक हो गया आपने जो बात किया कि वहां उनकी करंसी कंट्रीज में यूज हो यह ट्रेड के लिए और हमारे यहां पर अपनी करंसी ही यूज नहीं होती ठीक ठीक है इसका मदलब है वीजन का सोच कहीं नहीं फरक है अभी उनके इंडिया के फारंटनेशन किया कि क्या बार्डर वाल होनी चाहिए पाकिस्तान के साथ चाइना के साथ उन्होंने बोला न किनेंशली कोई बंदा स्ट्रोंग नहीं होता मुलक भी ऐसे चलते हैं अगर आपकी ठीक होगी ना तो आपके सारे मामलाद ठीक होजेंगे लेकिन अगर आप यही बात करते रहें हमें यहां से ठीक है तो जो धूर कैसे होते हैं जब आप इंडिपेंडेंट हों जब आप ठीक है अफगानिस्तान हमारे मुस्लिम कंट्री है लेकिन इंटरनेशन लेवल पर हमेशा वो हमारे गेंस गया है समझे जैसे यह उदर तालिबान की कुमत आई है तो आप्टर वन वीक पाकिस्तान में जराब हमला हो गया बार्टर फैंसी को लेकि दो दिन पहले हुआ मैं मैं बड़ी अथेंटिक बात करूं आलमुस हर हफ़ते या हर दस दिन में एक नाएक अटैक हमारे बार्टर पे जरूर होता है जो जो के अफगान बार्टर के उपर होता है और हमारे फैंसी का कोई फाइदा हुआ है हमें लोगों को एजुकेट करने की जरूरत है यह हिस्ट्री है हम उनके साथ सदीयों रहें ठीक है अगर आप पर्टिशन की बात करना तो इस पार्टिशन पर भी कोई खुश नहीं था ठीक है जो फुश नहीं थे जा पार्टिशन स्टीं में परहाई जाती है यह अब 9 मैं को जो हमला हुआ है तो सब को पता चल गया है जन अगर आप देखें बाहर चले जाएं ठीक है री सेंटली बाबर आजम की जो पिक्चर है वारी लोई सोचल मीडिया पे के ही वास परफॉर्मिंग प्रेयर ठीक है वो नमाज दा कर रहे थे अगर यहां पे कोई बंदा क्रिस्चन है हिंदू है वो सरयाम किसी रोड पे नमाज पढ़ना या अपनी बादत करना शुरू करते हैं तो हमारे मुलक में इसको विद्द समझा जाता है हलाके हमारा जो रिजिजन हमारा जो कंस्टिटूशन है वह चीज़ की जाज़ता है कि आप अज़ाद हैं जहां चाहें आप अपनी बादत कर सकते हैं आपकी बात बढ़ इस उनका अपसमें आज तक अथाद नहीं हो पाया और यह जितने भी पॉलिटिशन्स और प्रिटिकल पार्टी देख वो एक हो जाते हैं कि जिनका किहलें कि जो परपस है वो लूट मार है यहिनि वह एक हो जाते हैं लेकिन जो इसलाम की बेस भी अपनी पार्टी लेकर आ कहते हैं आपको सबसे पहले सोचना चाहिए देखेंगे ना तो क्यों थाना के नौर लीजिन इस हाइर देन हुमेनिटी से बड़ा कोई मजब नहीं है कि हर कोई भी चाहिए वो क्रिस्चैनटी है हिंदुजम है ठीक है काम है हर जगा पर हुमेनिटी ठीक है अगर आप एक इनसान को वैल्यू नहीं नहीं दे रहे तो आपके मजब को कोई भी नहीं देखेगा मेरे भाई ऐसी डिबेट्स ऐसी गुफ्तकू हमारी युनिवस्टी में क्यों नहीं होती हमारी रोड्स पर मतलब यह जो हम प्रोग्राम करते हैं ऐसी गुफ्तकू क्यों नहीं होती देखें और जो कोई ऐसी बात करता भी है ना मैं आपको एथेंटिक क्योंके हमारा तो का सब्सक्राइब ह jack though only धुस्टक्राउड टैटिए थे लिए अच्छा सुडसंट करने के लिए च्छा सूड़ए जो आपने बात किए एक जो भी मजब है ठीक है अगर अगर आपने किसी मजब से नफ्रत करनी है या आप उसे इतलाब रखते हैं तो एट लीस आपको उसके बारे में पढ़ना चाहिए हमारे यहां पे बहुत से लोग है जैसे कि तरही के लबबाई की मिसाल देता हूं सरगोदा में बैंक मैनेज मैनेजर को उन्होंने कतल शूट करके लबबाई का नेरा लगा दिया हिंदू था वो कौन था ने वो मुस्लमानी था जो मैनेजर था ठीक अब बाकी वो स्री लिंकन वाला भी आपने वाक्या सरह देख लिया वाक्या पेशावर में सिक्षों के साथ जो वाक्या पेशाया लेकिन ऐसे वाक्या दूसरे कंट्रीज में भी होते होंगे बट हमारे यहां पे उसकी मेजर कास क्या वो जानने की जरूत है अच्छा लगा आपसे बात करके लास में बस मुझे ये बताएं कि ये जो हिंदू-मस्लिम वाला कंसेप्ट है इसे आगे बढ़के हमेनिटी वा वाल ऑफ चाइना बिल्ड की गई थी ना उसको भी लोग क्रोस कार जादे अंदर चले जाते थे क्यों वहां पे जो गार्ट होते थे उन्होंने उनको एजुकेट नहीं था किया वो मॉरली करफ्ट थे हमें जो मॉरल क्रेक्टर बिल्लिंग करनी पड़ेगी और ये जर्मन में फैंसिंग करना या बॉर्डर वाल कोई हाल है दो कंट्री के दरम्यां रिलेशन बेदर करने में देखें सबसे पहले जो बॉर्डर वाल की बात यह बहुत जरूरी है देखें हमारा इस वक्त जो लोंगेस्ट बोडर रहना वह अफगानिस्तान के साथ है कोई तक्रीब अगर हम फैंसिंग नहीं करते हैं पाकिस्तान के अंदर अफगानिस्तान में भी जैब अनार्की फैलेगी ठीक है उसके बाद टेरारिजम के चांसे ज्यादा होंगे यह बहुत बड़ाइब नहीं नहीं देखें डिफ्रेंस नहीं है फैंसिंग इस वजह से बेसिकली की जा अगर हम फैंसिंग नहीं करते हैं अपनी पूरी उठागे ले जाते नहीं कुछ जगों पर इस तरह के वाकात होते हैं लेकिन फैंसिंग की वजह से अब पाकिस्तान में अमन कायम हुआ है कंट्रोल हुए नो डाउट 100% कहीं भी नहीं होता दो चार पांच विस्त मामलात रह जाते हैं लेकिन अब 80% तक कंट्रोल है आपने देखा होगा कि बड़ी देर बाद ये एक दो तीन चार बंब लास्ट हुए है आपको अथेंटिक बात करते हूं हर दास दिन में कहीं ना कहीं अफगानिसान बादर पर चाहिए वो अफगानिसान करता है यह लेकिन अफगानिसान बैडर पर अटैक होता है हमारी तरफ यह जो भी है क्या इंडिया के साथ भी पिर हम यह ऐसे फैंसिंग कर लें देखें होनी चाहिए लेकिन जो हमारी ट्रेड है बाटर ट्रेड है फैंसिंग से उसको कोई मसला नहीं बनेगा क्यों नहीं बनेगा जब हमारे अलड़ी गेट होंगे बौर्डर के लिए जैसे फगानिसान के साथ ट्रेड हो रही है अब इस गवर्मिन एक बहुत अच्छा इनिश होगया उन्डर यूं-गेट हो सी नहीं और गालत बहूं फिर घर हो जायेंगी और हूज है लोगों की मवख़ मोट कर सकते हैं तैनि यह किूआ हम अलेकूं आपका नाम फाहद मकसूद्व सुभ या करते हैं आप अब हं कि कुछ नगा कम्प्यूटर साइंस की अच्छा आपके फिल्ट के हवाले से पहले करता हूं जर्नल से उसके बाद टौबिक पहुंगा ये बताएं पाकिस्तान में computer science की degree करने के बाद क्या scope नजर आ रहे हैं कुछ नहीं नहीं मतलब आपने पूरी डिगरी कर ली और आप कह रहे हैं कुछ नहीं वाके में अभी जो है ना यह सिंपल एक सिस्टम साइटी इन्वार्मेंट पेरेंट्स या पिर खुद का एक डिसीयन ले लिया उसकी वज़ा से रेडी होता है उसके साब से वह देखता है जो देखना चाहता है तो स्कॉप बहुत है खास्तुर पर हमारी कंट्री इंडिया की तरह बंगलादेश की तरह सबसे बड़ी जो नहीं है आइटी एक्सपोर्टर है सबसे बड़ी कंपनी इस टेम और मॉस्ट टू बिलियन तू आइटी कंपनी है डेफसिंग वह और मॉस्ट थरीन हंडड़ एंप्लॉइस है और उनकी टू बिलियन की एक्सपोर्ट है तो स्कॉप बहुत है आपको पर ढूंडें चेक करें मैं इनकी बास से किसी आपकरी करता हूं देखें स्कॉप हमने खुद बनाना होता है किसी भी किसी भी डिक्री में मुझे ये बताएं जिसपार विडियो जिस पे हम रिकार्ड करें वो यह है के रिलेशन्स बہतर Ugh करें अपने नेवर्स के ऐसाथ अफग cavity के साथ वह बेहतर है या पिर आप यह करें के वाड़र nuggets के साबर की लगते हैं वह चीज-स चो चलनी चलनी है व क्या जो है वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट वो चीज़ बढ़ सकती है हालाद अच्छे हो सकते हैं लेकिन फिर भी देखा जाए तो यह चीज़ नहीं कहत्म होने मेरा क्या बार्डर वाल जरूरी है आप इसके ओपर क्या कहना चाहेंगे कि हमें रिलेशन बेहतर करने चाहिए य लगे जो बंदा आपके साथ मिल बैठके काम नहीं करना चाहता तो आप पर जो नहीं है इसलिए फिर इंपॉर्टन्ट है आपके ख्याल से कौन सा कंट्री अफगानिस्तान इंडिया या चैना यही मतलब हैं बार्डर या एरान है कौन सा कंट्री है जो हमारे साथ मिल बार्डर वाल इंडिया चाहता है के बार्डर वाल हो लेकिन अभी कल किसी जर्नलिस्ट ने उनके फारमनिस्टर से पूछा कि क्या आप पाकिस्तान और चाइना के पे आपके साथ बार्डर वाल करेंगे ताकि आप इलीगल समगलिंग देख लें या इसके लावा दूसरी चीज़ें हैं इंफिलिट्रेशन देख लें वह रोक सके तो उन्होंने बोला कि इससे इंटर्नेशनल लेवल पे एक नेगिटिव इमेज आएगा प्लिटिकल वे में नेगिटिव इमेज जाएगा यानि कि वह तो यह प्लिटिकल जो उनके पॉलिटिशन आ रहे हैं कि हम लोग क्या सोचते हैं लोग क्या सोचते हैं लेकिन हमें ये देखना है कि हमारा क्या नुकसान ओरहा है अब हम फैंसिंग करते हैं तक्रीबान 500 किलो मेटर इंडिया 500 किलो मेटर इंडिया के साथ बόर्टर लगता है ऐस्सेभी ज्यदा लगता है ठीक है हमने बाइस सो किलो मीटर की फैंसिंग की वो अफगान आया दिन हम खबर सुनते हैं वो फैंसिंग की उखाड के ले जाते हैं हमें क्या फायदा हुआ क्या समगलिंग रुक गई तो मतलब कि आपको जो नहीं है प्रॉपर एक रेगुलेटरी चैनल बनाया जाए इंस्टेट के बॉर्डर वाल बॉर्डर वाल जो नहीं है जादा एक मूव लगता है बिल्गुल वो तो ऐसा लगता है कि आपने इनके साथ रिलेशन ही खतम कर लिए कि ऐसा गैस्टर जाता है देखे चाइना ने ग्रेट वाल बनाई ठीक है मंगोलियों से बचने के लिए कि वो आते थे लूट के चले जाते थे उसका कोई ऐसाच फाइदा इसके लावा वाल करेंब भी तो फो रही हैं हो और यह यह नहीं तो फीर फायदा इससे बहुतर यहनुक्य और एक हम्र्ट के वह लिए हैं हो सकता है कि हमारी जैसे अपनी गर्मिंट की वह आदे बहुकर लिए वभी उपर चड़ता है जिसने मानदारे के साथ को कम करना है वह चीस उसको फे public हमारे जैसी है लेकिन politicians ऐसा चाहते हैं या या नहीं चाहते हैं चाहते हैं आपको नहीं लगता कि ज्यादा जूनसी स्टेर्टमेंट्स है67 हमारी साइट से जाते हैं अग्रेसिव कि या आइग्रेस्टेट्मेंट अगर कहें हैं वो हमारी साइट से जाती हैंक हम हम兩त अब बात हमारे स्ञाइव एग्री ट कि ले यह घर्स अब आद कि नोग devkas आ जाती है सेट कैसा बना रहे हैं मीडिया तो हमारा मंदब कि बहुत नेगटिव वह उन्हें एक चीज़ को पकड़ लेते हैं उस चीज़ पर चलते रहेंगे कोई चैनल तो पॉजिटिव उसकी है तो पॉजिटिव जैसा आपको पता है कि हमारी पॉजिटिव स्पोर्टर हैं वह पर लिए निश्य फॉरॉम्स को नहीं प्राइशनल प्राइजिव करते हैं इंटबर पाकिस्तां के बात करें लेएक चीज़ करते हैं उसका वह नेगटिव आइस्पेक्ट है तो हम इंडिया से हमारे चलते हैं वो कहते हैं कि एग्रेसिव निशन है कि मतलब के और फाइट ठीक अब अफगानिस्तान जब प्रिविएस्टी जब मसला था टेररिजम का उन्हों को तो हमारे हर एक मूव का कोई ना कोई मतलब के नेगडिव एसपेक्ट हम उसको नहीं दे पाम हैं उनने नहीं पता कि इंटर्नेशन लेवल पे कैसे हमें देखा जा रहा है और जो हमारे हमारे पॉलिटीशन हैंज ह bajo किस त्रांके डिसीजन ले रहा है उनसका इंपक्ट पाकिस्तान के ओपर क्या पाड़ अ हमें इस चीज प्ता चले गी कैसे पता चलेंगि और जो बाद करने हम एक बड़ी जोंसा है कहले एक अग्याडमी को इन जनर पात करूं कि हमारी जो मतलब के आर्मी वह क्या क्या करती है जो हमें पता नहीं था वह में नहीं नहीं चीज़ा पता चली ठीक ना बाहर की सारी दुनिया यह कहती रही है हम लोग यकीन नहीं करते हैं बाहर से मतलब के इंट्रेशन लोग दूसरे कोई कहता था लाइक अमेरिका से कोई स्टेटमेंट आती थी इवन इंडिया अक्सर कहता नदर आता हम यह कहते हैं यह देखो पाप फोज के बारे में क्या बोला जा रहा है यह देखो हमारे अदारों को बद्राम किया जा रहा है लेकिन आप यह चीज़ें हमें आइडिया होगे हमाँ बैस चलके कि वो कुछ हद तक सही कहा रहे थे बहुत मतलब के पेट्रोइट्स हैं थीक है ना तो हम अबिसली बिलीव करेंगे उसमें अब अपर अथोरिटी जो है आर्मी की वो कुछ ऐसी चीज़ करें उसका यह मतल करेंगे थोड़ा बहुत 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 करने के लिए हम उसे क्रिटिसाइज करेंगे अच्छा यह बताएं रिलेशन बहुतर हो सकते हैं हमारे नेवर्स के साथ हम पहले यह कहते हैं नजर आते हैं इसलामी कंट्री में यूनिटी है अफगानिस्तान तो इसलामी सकते हैं बहुत फरक पड़ता है दिल जब तक साफ नहीं होगा तो आप प्रॉपर तरीके से सोच के आप फर्स्ट अप लेंगे नहीं आप लास्ट में क्या कहना चाहेंगे रिलेशन बेहतर हो से